Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today Bihar GK, Bihar सामान्य ज्ञान। आज हम लोग Bihar gk बिहार सामान्य ज्ञान से जानेंगे आधुनिक इतिहास किसके, Bihar के। इसमें आपको आधुनिक इतिहास से जुड़े हुए जितने भी आंदोलन हैं उससे परिचित कराया जाएगा। अगर आप बिहार Bpsc टीचर की तैयारी कर रहे हैं तो बेशक ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हम लोग जो आधुनिक Bihar है उसमें सबसे पहला जो आंदोलन है वह है चंपारण आंदोलन। देखिए चंपारण आंदोलन कब हुआ था, तो 1917 में। अगर कहा जाए कि गांधी जी को भारत में किस आंदोलन से ब्रेक मिली थी, आंदोलन की शुरुआत हुई थी, तो आप बेशक कह सकते हैं चंपारण सत्याग्रह। अब देखिए चंपारण सत्याग्रह Bihar में क्यों लोकप्रिय हुआ और इस सत्याग्रह में गांधी जी ने किस तरह भूमिका अदा की, इससे हम लोग परिचित हो जाए। चंपारण सत्याग्रह नील की खेती करवाने वाले अंग्रेज और स्थानीय किसानों के मध्य एक समझौता होता था, जिसमें किसानों के अपनी भूमि के तीन बटे बीस भाग नील की खेती करनी होती थी। इसे तीन कठिया पद्धति कहते हैं। आप एक बात जान लें, जो अंग्रेज थे वो वही खेती करते थे जिनसे उनकी आमदनी बढ़ जाए, यानी वो कैश क्रॉप, कमर्शियल क्रॉप की खेती करते थे। तो चंपारण में क्या था, नील की खेती करवाने वाले अंग्रेज और स्थानीय किसानों के मध्य एक समझौता हुआ जिसमें तीन बटे बीसवें भाग पर नील की खेती करनी होती थी, जिसे हम लोग तीन कठिया पद्धति कहते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। कृत्रिम रंगों के विकास के बाद नील का व्यापार लाभदायी नहीं रहा। ठीक है, जब नायलॉन आ गया, फैब्रिक, इस प्रकार इस कारण अंग्रेज किसानों की भूमि छोड़ने लगे और बदले मुआवजे की मांग कर रहे थे, जिसे देने में किसान असमर्थ थे। अब देखिए होता क्या है कि नील की खेती जब कोई किसान करता है तो उसका खेत का जो फर्टिलाइजर पावर है वह खत्म हो जाता है। करीब करीब पाँच साल दस साल इस तरह से खेत की जो उर्वरा शक्ति है वह खत्म हो जाती है। ठीक है, अब देखिए आगे मुरली भरवावा गांव, देखिए यहाँ से क्वेश्चन अराइज होंगे। मुरली भरावा गांव के निवासी राजकुमार शुक्ल। देखिए Bpsc इस तरह के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अब पूछ देगा कि ये जो लीडर थे वो किस गांव के थे, उनके पिताजी का नाम क्या था? इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप उस क्वेश्चन को जहां आप समझ रहे कि इजी क्वेश्चन नहीं रहेंगे आपके लिए। तो मुरली बरावा गांव के निवासी राजकुमार शुक्ल किसानों की समस्या लेकर कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 में गांधी जी से मिले। इसके बाद वह कलकत्ता में भी गांधी जी से मिले। देखिए, ये किसान थे, कौन? राजकुमार शुक्ल जी, और बहुत ही रिसोल्यूट थे, बहुत ही डिटर्मिनेशन किसान थे, बहुत ही जिद्दी थे, बहुत ही दृढ़ निश्चय किसान थे। जब तक गांधी जी तैयार नहीं हुए चंपारण आने के लिए, तब तक उन्होंने गांधी जी को छोड़ा नहीं। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 में गांधी जी से वो मिले थे। इसके बाद कलकत्ता में भी गांधी जी से मिले। आप आगे गौर करें, 10 अप्रैल 1917 को गांधी जी पटना पहुंचे। देखिए, आंदोलन की शुरुआत 10 अप्रैल 1917 को गांधी जी कहाँ पहुंचे? पटना। वहां से वे चंपारण पहुंचे। यहाँ मजिस्ट्रेट ने उन्हें वापस जाने को कहा, जिसे गांधी जी ने मानने से इनकार कर। गांधी जी कहना था कि भारत मेरा देश है, आप मेरे ही देश में, मेरे ही राज्य में, मेरे ही प्रांत में आप मुझे कहेंगे कि वापस जाओ, मैं क्यों जाऊं? ऐसा कहा उन्होंने मजिस्ट्रेट से। गांधी जी ने लगभग 8000 किसानों से वार्ता की। आप गौर करेंगे कितने किसानों से? 8000 किसानों से। पटना में गांधी जी मजरूल हक से मिले। इसके बाद बगान मालिक संघ के सचिव जेम्स विल्सन से भी मिले। 15 अप्रैल को गांधी जी मोतिहारी पहुंचे। देखिए, गांधी जी चाहते क्या थे? चंपारण क्षेत्र में जो किसान थे उन्हें आत्मस्वावलंबी बना, बनाना चाहते थे। उनके अंदर जो पराधीनता का भय था उसे वो मिटाना चाहते थे। ठीक है, 22 अप्रैल को गांधी जी बेतिया पहुंचे। यहाँ वे हजारीमल धर्मशाला में रुके। ठीक है, आप गौर करेंगे। ओके, आप आगे जाने। गांधी जी के साथ अब कौन-कौन नेता थे गांधी जी के साथ, कौन-कौन व्यक्ति हुए गांधी जी के साथ? तो गांधी जी के साथ राजकुमार शुक्ल, ब्रज किशोर प्रसाद, राम नवी प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, जे बी कृपलानी, प्रभुदास आदि जी थे। गांधी के साथ कौन-कौन लीडर थे? राजकुमार शुक्ल, ब्रजकिशोर प्रसाद, राम नवमी प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, जे बी कृपलानी, प्रभुदास आदि। चंपारण जांच समिति में श्रीमती कस्तूरबा, डॉक्टर देव, ब्रजकिशोर प्रसाद, धरणीधर प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, रामनवमी प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, महाराजा कीर्त्यानंद सिंह, महात्मा गांधी एवं एफ जी स्लाई अध्यक्ष शामिल थे। इनका काम था चंपारण में जो किसान थे उनके प्रॉब्लम को समझना और उन्हें जो मुआवजा है, जो अंग्रेज और जो मालिक थे, जमींदार थे, वो देना नहीं चाहते थे उसे दिलवाना। वर्ष 1918 में चंपारण में एग्रियन एक्ट ने तिनकठिया कानून को समाप्त कर दिया। आप गौर करेंगे, मैं लगातार आपके लिए बिहार Bpsc gk और सामान्य ज्ञान का वीडियो ला रहा हूँ। इसके साथ साथ मैं आपके लिए Bpsc बिहार टीचर स्पेशल में science के वीडियो ला रहा हूँ। आप मेरे प्लेलिस्ट में विजिट करें, उसे देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अब हम लोग आगे जान लें आगे क्या है। 24 मई 1918 को गांधी जी ने मोतिहारी आश्रम का शिलान्यास किया। एक तो आप जान लें कि वर्ष 1918 में चंपारण एग्रियन एक्ट तीन कठिया कानून को समाप्त कर दिया गया। 24 मई 1918 में गांधी जी ने मोतिहारी आश्रम का शिलान्यास किया। अब ये तो आप चंपारण से परिचित हो गए, अब खिलाफत आंदोलन से परिचित हो जाए। वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ बीस में हसम, हसन इमाम के नेतृत्व में पटना में खिलाफत आंदोलन चलाया गया। असहयोग आंदोलन कब हुआ और कैसे हुआ, कौन इसमें लीडर शामिल थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, ब्रज किशोर प्रसाद, मजरुल हक, हसन इमाम, मोहम्मद सफ़ी आदि प्रमुख नेताओं ने Bihar में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किया। मदरलैंड नामक अखबार मजरुल हक ने निकाला था। देखिए इस तरह क्वेश्चन Bpsc में पूछे जाएंगे कि मदरलैंड अखबार किसने निकला, निकाला था, तो मजहरुल हक जी ने। 1 अगस्त 1920 से बारह, बारह फरवरी 1922 तक असहयोग आंदोलन चला। इसे भी आप गौर करेंगे, डेट को आप गौर कर लेंगे। वर्ष 1922 में कांग्रेस का गया में अधिवेशन हुआ। वर्ष 1922 में कांग्रेस का कहाँ अधिवेशन हुआ, इसे आप जानें, गया में, जिसके अध्यक्ष चितरंजन दास बंधु थे। कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाएगा कि गया में जो अधिवेशन हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे, चितरंजन दास देशबंधु। किसान सभा 1929 में यानी 1929 में स्वामी सहजानंद ने Bihar प्रांतीय किसान सभा की स्थापना सोनपुर के मेले में की थी। स्वामी सहजानंद अध्यक्ष और श्री कृष्ण सिन्हा सचिव बने। किसके? किसान सभा के। वर्ष 1936 में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन हुआ। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि स्वामी सहजानंद किससे जुड़े हुए हैं, तो किसान आंदोलन से जुड़े हुए हैं। और अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कहाँ पर हुआ, तो आप कह सकते हैं लखनऊ में हुआ। और कब हुआ? 1936 में हुआ। अब आता है बढ़िया ताल और बकास्त आंदोलन। अभी आंदोलन क्या था, इसे भी आप गौर करें।
लगान अदा ना करने पर किसानों की भूमि जमींदारों के पास चली जाती थी, जिसे बकास्त कहते थे। बकास्त क्या होता था? अगर आप लगान अदा नहीं कर रहे हैं तो आपकी भूमि क्या कहाँ चली जाती थी? जमींदारों के पास। किसकी भूमि? किसानों की भूमि। तो इसे क्या कहते थे? बकास्त। यह आंदोलन कार्यानंदन शर्मा के नेतृत्व में मुंगेर में 1937-39 ईस्वी में चलाया गया। आप आगे जाने, नासिक जेल में वर्ष 1933 में आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण आदि जी ने अखिल भारतीय समाजवादी संगठन बनाने की योजना बनाई। अखिल भारतीय समाजवादी संगठन कहाँ बनाई? नासिक जेल में। कब बनाई? 1933 में। इसके लीडर कौन थे? आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण। वर्ष उन्नीस सौ इकतीस में पटना में बिहार सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना हुई। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, Bihar में सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई? वर्ष 1931 में। कहाँ हुई? पटना में हुई। वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना हुई। अब देखिए दो डेट है, एक उन्नीस सौ इकतीस में पटना Bihar में हुई, और अगर कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी बोला जाए या बिहार सोशलिस्ट पार्टी है, यहाँ क्वेश्चन को गौर करेंगे, यहाँ आप डेट में कंफ्यूज करेंगे। यहाँ पर देखिए कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी 1934 और बिहार सोशलिस्ट पार्टी 1931, इस तरह क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब आता है सविनय अवज्ञा आंदोलन। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव किया गया। कब? वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में किसका प्रस्ताव किया गया? पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया गया। 26 जनवरी उन्नीस सौ तीस को स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। पहली बार स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया? 26 जनवरी 1930 को। राजेंद्र प्रसाद जी ने महात्मा गांधी की समिति से चौकीदारी कर ना अदायगी का आंदोलन चलाया। विपिन बिहारी वर्मा के नेतृत्व में सारण और चंपारण में नमक सत्याग्रह आंदोलन चलाया गया। आगे राजेंद्र प्रसाद और जेबी कृपलानी ने जी ने मोतिहारी में नमक कानून भंग किया। यानी अगर भारत, पूरे भारत में नमक कानून चल रहा था तो Bihar भी उससे अछूता नहीं था। Bihar में उसके लीडर कौन थे? राजेंद्र प्रसाद जी और जेबी कृपलानी जी मोतिहारी में, और विपिन बिहारी वर्मा जी सारण और चंपारण में। इन्होंने सत्याग्रह में भाग लिया और नमक नमक सत्याग्रह में। आप आगे जान लें, मुंगेर के बरही में सरकारी तंत्र निष्प्रभावी हो गया। अब आप जान लें भारत छोड़ो आंदोलन। 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई, जिसे ऑपरेशन जीरो आवर चलाकर सरकार ने बड़ी नेताओं, बड़े-बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लिया। उसका नाम क्या था? ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जीरो आवर।
ग्यारह अगस्त को पटना सचिवालय कांड में, ये भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पटना सचिवालय कांड कब हुआ था? कई छात्रों की जान चली गई। छात्रों के जुलूस पर जिलाधिकारी जी आर्चर ने गोली चलाई। बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप पटना चले जाइए तो सचिवालय के पास आप इसका स्टेचू देखेंगे। ग्यारह अगस्त को पटना सचिवालय कांड में कई छात्रों की जान चली गई और छात्रों के जुलूस पर जिलाधिकारी जी आर्चर जी जी आर्चर ने गोली चला दी। राजेंद्र प्रसाद जी को बांकीपुर जेल में रखा गया। आजाद दस्ते गठन जयप्रकाश नारायण जी ने किया। आजाद दस्ते का गठन। यहाँ लगातार मैं ये जो टोटल टॉपिक है ये पूरे आधुनिक इतिहास बिहार से जुड़े हुए टॉपिक है, ठीक है। इसे आप जरूर ध्यान लगाकर देखें, इसे कॉपी में नोट डाउन करें। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक भी करें और जो इसके लिए नीडी स्टूडेंट हैं उन्हें आप शेयर भी जरूर करें। अब स्वतंत्रता प्राप्ति नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को बनाया गया। गौर करेंगे कब? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी अध्यक्ष चुने गए। दो जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को श्री कृष्ण सिन्हा जी के नेतृत्व में बिहार में प्रांतीय सरकार का गठन हुआ। इसे भी आप गौर करेंगे कब? दो जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को श्री कृष्ण सिन्हा जी के नेतृत्व में बिहार में प्रांतीय सरकार का गठन हुआ और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान लागू हुआ और बिहार भारत संघ के एक राज्य के रूप में शामिल हो गया। ठीक है, आपने टोटल यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।